सुबह बनाएँ, जिससे कि इजीली ये पच सके, क्योंकि इसमें घी बहुत ज़्यादा होता है। और इसमें जो तरीका ये होता है कि खाते खाते बाटी को तोड़कर और ऊपर से जैसे घी डाल, डाला जाता है। अब घी आजकल लोग <laughs> डर डर के खाते हैं क्योंकि फ़ैट बढ़ाता है, तो थोड़ा अपने हिसाब से डालें इसको। और दाल में ऊपर से ये बघार है, ये भी घी का लगाया हुआ है। दाल में तेल का बघार लगाते हैं कई लोग, पर नहीं लगाना चाहिए, बाटी के साथ तो घी ही अच्छा लगता है। इसके साथ साथ जो है जैसे कढ़ी चावल भी अच्छा लगता है, तो कढ़ी में राजस्थान में कई जगह जो कढ़ी बनती है उसमें हल्दी नहीं डालते हैं और बिना हल्दी की ही कढ़ी जो रसोई होती है उसमें बनती है। इसके अलावा मसाला बाटी भी बहुत अच्छी लगती है। तो इसके साथ और जो चीज़ें हैं ना वो मैं आपको अलग से बताऊंगी किसी और वीडियो में। गट्टे की सब्ज़ी हालांकि मैं अपने पहले बता चुकी हूँ और मेरा कोई फूड चैनल नहीं है, लेकिन खाने का मुझे पैशन बहुत ज़्यादा है और घर का बना ही खाना अब तो सबको लगता है खाना पड़ेगा, क्योंकि बाहर किस तरह से गंदगी में बन रहा है कुछ नहीं कह सकते कहीं का। और साफ़ सफाई भी इजीली अब लोग किसी पर भरोसा नहीं करेंगे, क्योंकि समय बड़ा विकट हो गया है। और ये जो लोगों ने अपनी इमेज खुद ख़राब की है, लोगों ने अपने ऊपर से विश्वास खुद उठाने पे मजबूर कर दिया है कि अब इंसान कहीं कुछ भी खाएगा पिएगा तो सोच समझ के खाएगा कि क्या करे, और अच्छा यही रहेगा कि घर का ही बना हुआ खाएं। तो I hope आपको ये जो मेरा बाटी वाला वीडियो है, दाल बाटी वाला, पसंद आया होगा। और अभी रूटीन में मैंने बनाया वही आपसे शेयर किया है। और इसको बहुत ही तरीके से बनाया जा सकता है। बाटी को एकदम गोल भी बनाया जाता है, लड्डू की तरह एकदम गोल बाटी। और यहाँ पर जो रसोई होती है उसमें जनरली गोल ही राटी सॉरी गोल ही बाटी बनती है। और सवाई माधोपुर पे जो रणथंभौर है वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी बाटियाँ बनती हैं। और क्योंकि मेरा ननिहाल है उस तरफ और, और काफ़ी वहाँ पर हमारा प्रॉपर्टी भी है, मतलब मेरे <laughs> ब्रदर वगैरह की, तो वहाँ पर जाना होता है। तो वहाँ पर का कल्चर बहुत बढ़िया है, कभी आपका जाना हो उस तरफ तो ज़रूर खाइएगा, पर अभी तो घर में ही बनाकर खाइए, अभी तो लॉकडाउन वाली दाल बाटी है ये, तो थोड़ा लंबा ही बोल दिया मैंने, तो ज़्यादा ही बोल दिया एक्चुअली। लेकिन आप इसको पसंद करते हैं तो वीडियो ज़रूर लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स। आइए फ्रेंड्स, दाल बाटी खा लीजिए।